हेलो तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आज की इस वीडियो में हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं pharmaceutical Analysis 1, जो कि फर्स्ट सेमेस्टर में है बी फॉर्म के। तो इसमें आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं फर्स्ट यूनिट। तो फर्स्ट यूनिट जो है उसका पहला टॉपिक है definition and scope of pharmaceutical analysis. तो आज हम दो टॉपिक इसके कवर करेंगे, definition and scope of analysis and different techniques in pharmaceutical analysis. ठीक है, तो आइए देखते हैं Definition को। तो इसकी Definition क्या है? It is a branch of analytical chemistry where we study about identification, determination and qualification and quantification of drug. मतलब कि ये एक ऐसी ब्रांच है केमिस्ट्री की जहाँ पे हम किसी भी सब्सटेंस में, जैसे कि ये मेरे पास कोई भी सब्सटेंस मौजूद है, कोई भी सॉल्यूशन है, तो हम इस केमिस्ट्री में, इस सब्जेक्ट में ये पता करते हैं कि इस सॉल्यूशन में कौन-कौन से सब्सटेंस प्रेजेंट है, किन किन टाइप के सब्सटेंस से मिलके ये सॉल्यूशन हमारा बना हुआ है, या फिर इसमें कहीं कोई इम्प्योरिटी तो नहीं है, या फिर कोई इसकी क्वालिटी कैसी है। ठीक है, जो भी इसके ड्रग रिलेटेड जो भी स्टडी होती है वो होती है pharmaceutical Analysis में। तो ये है इसकी Definition. अब देखते हैं इसकी स्कोप क्या है। स्कोप का मतलब होता है कि इसका क्या-क्या फ़र्क होता है आगे, कहाँ कहाँ इसे यूज़ करते हैं। तो इसका यूज़ होता है किसी भी ड्रग के, के आइडेंटिफिकेशन में, या फिर उसे प्यूरीफाई करने के लिए, या फिर किसी भी सब्सटेंस में से जो उसके इंग्रेडिएंट है उन्हें सेपरेट करने के लिए, या फिर उनकी क्वालिटी को चेक करने के लिए। तो जहाँ जहाँ भी ये सब टॉपिक्स इस्तेमाल होंगे वहाँ पे Analysis का यूज़ होगा, चाहे वो इंडस्ट्री हो चाहे आपकी लेबोरेटरी हो। तो ये देखिए क्या लिखा है, it is used in quality control, analytical method development and validation. ठीक है, तो यही इसका मतलब है। आगे देख लेते हैं डिफरेंट टेक्निक्स ऑफ Analysis. यहाँ पे यूनिट 1 में आपको सिर्फ और सिर्फ इन टेक्निक्स का इंट्रोडक्शन पढ़ना है, आपको सिर्फ और सिर्फ इनका नाम जान लेना है और थोड़ा बहुत जान लेना है कि ये हैं क्या। बाकी इनका डिटेल क्लासिफिकेशन आप आगे आने वाले यूनिट्स में पढ़ेंगे। ठीक है, तो यूनिट के अकॉर्डिंग मैं आपके लिए ये लेक्चर लाया हूँ। तो यहाँ पे हमें पढ़ना है डिफरेंट टेक्निक्स ऑफ Analysis. जो भी Analysis होती है किसी भी चीज़ की, जब हम Analysis करते हैं तो वो दो टाइप से होती है। एक होती है आपकी इंस्ट्रूमेंटल, जहाँ पे इंस्ट्रूमेंट्स का यूज़ होता है, बिना इंस्ट्रूमेंट के यूज़ के ये टेक्निक हो ही नहीं सकती। और बाकी दूसरा है वो है नॉन इंस्ट्रूमेंटल, मतलब कि यहाँ पे जो भी हम लोग यूज़ करेंगे टेक्निक्स वो नॉन इंस्ट्रूमेंटल होंगी, मतलब वहाँ पे कोई भी केमिकल वगैरह का हम यूज़ करके इंग्रेडिएंट का पता लगाएंगे, जबकि कोई इंस्ट्रूमेंट यूज़ नहीं करेंगे। और जबकि इंस्ट्रूमेंटल में काफ़ी सारे इंस्ट्रूमेंट होते हैं जिनमें हम उनका कंसंट्रेशन पता करते हैं। तो इसमें हमारी जो फर्स्ट आ जाती है इंस्ट्रूमेंटल में, वो है volumetric analysis. Volumetric analysis नाम से ही आप जान रहे हैं, वॉल्यूम का पता करना, वॉल्यूम्स का पता करना कंसंट्रेशन में जो भी हमारे सॉल्यूशन में वॉल्यूम प्रेजेंट है। तो इसमें पहला आता है acid base titration. Acid base का इसमें होता है, ये आपस में रिएक्ट करवाया जाता है। और दूसरा है रेडॉक्स टाइट्रेशन। रेडॉक्स टाइट्रेशन जो है वो रेडॉक्स रिएक्शन पे बेस्ड होता है, ऑक्सीडेशन और रिडक्शन करवाया जाता है। नेक्स्ट है कम्प्लेक्सोमेट्रिक टाइट्रेशन, यहाँ पे कॉम्प्लेक्स कंपाउंड्स बनते हैं तो हमें रिजल्ट पता चलता है। नेक्स्ट है प्रेसिपिटेशन टाइट्रेशन, यहाँ पे हमारे सॉल्यूशन में जब हम रिएक्शन करवाते हैं तो यहाँ पे कुछ प्रेसिपिटेट ऐसे करके बन जाता है, तो उससे हमें पता चल जाता है रिजल्ट। नेक्स्ट आते हैं जो टॉपिक है वो है स्पेक्ट्रल Analysis. स्पेक्ट्रल Analysis का मतलब है कि लाइट की मदद से, कुछ अल्ट्रावायलेट या स्पेशल रे की मदद से हम लोग कंसंट्रेशन पता करते हैं। तो पहला आता है हमारा कलरीमेट्री। कलरीमेट्री का मतलब होता है इसमें हम लाइट की इंटेंसिटी के बेसिस पे हम पता करते हैं कंसंट्रेशन क्या है, उसकी वेवलेंथ को चेक करके, ठीक है। फिर क्या है यूवी विजिबल स्पेक्ट्रोमेट्री। इसमें हम लोग लाइट, कोई भी सब्सटेंस है, जैसे कि ये कोई सब्सटेंस है, इस पर हम लोग क्या करवाते हैं, लाइट के बीम डालते हैं और ये सब्सटेंस कितनी लाइट एब्जॉर्ब कर लेता है वो हम पता करते हैं यूवी विजुअल स्पेक्ट्रोमेट्री में। फिर आता है इंफ्रारेड स्पेक्ट्रोस्कोपी। इसमें आईआर का मतलब इंफ्रारेड है। यहाँ पे हम देखते हैं कोई भी मैटर कितनी लाइट एब्जॉर्ब कर रहा है, कितनी, जैसे ये सब्सटेंस है कितनी ये एब्जॉर्ब कर रहा है, कितनी ये रिफ्लेक्ट कर रहा है, कितनी ये ट्रांसफ़र कर रहा है दूसरी साइड, ये सब हम इसमें पता करते हैं। अगला है न्यूक्लियर मैंग N M R. N M R का मतलब होता है न्यूक्लियर मैग्नेटिक रेजोनेंस। यहाँ पे आपका जो है ये क्वालिटी कंट्रोल में यूज़ होता है इसका, किसी भी सब्सटेंस की क्वालिटी पता करने के लिए। और नेक्स्ट है मास स्पेक्ट्रोस्कोपी। यहाँ पे जो मास स्पेक्ट्रोस्कोपी है इसमें चार्ज टू चार्ज रेशियो पता किया जाता है, जो भी इसमें चार्जेस प्रेजेंट हैं सब्सटेंस में उन सभी का रेशियो। और स्पेक्ट्रोफोटोमेट्री, यहाँ पे क्या हो रहा है कि स्पेक्ट्रोफोटोमेट्री में quantitatively transmission of UV light, ultraviolet light, इन सब का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट आता है इलेक्ट्रोकेमिकल मेथड। इलेक्ट्रोकेमिकल मेथड क्या है, नाम से ही आप जान रहे हैं। यहाँ पे हम लोग इलेक्ट्रिसिटी का यूज़ करने वाले हैं, इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ होंगे, जिसमें कुछ इंस्ट्रूमेंट का नाम है कंडक्टोमेट्री, वोल्टामेट्री, पोटेंशियोमेट्री, पोलरोमेट्री, ठीक है। इसके बारे में आपको ज़्यादा डिटेल में नहीं पढ़ना है। नेक्स्ट आता है Chromatography. Chromatography थोड़ा सा इम्पोर्टेंट है, ये दो टाइप की होती है। पेपर Chromatography, इसमें क्या होता है मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। इसमें कुछ इस टाइप से आपका बीकर होता है और यहाँ पे हम लोग एक पेपर को सेट करते हैं ऐसे करके, और इस पे और यहाँ पे भरा जाता है ऐसे करके कोई भी लिक्विड सोल्यूशन। तो ये जो पेपर होता है ये एक सॉल्यूशन में हम लोग डिप करके यहाँ पे लगाते हैं। फिर इसके बाद इसमें जो है ये सॉल्यूशन यहाँ पे ऊपर चढ़ता है और ये डिफरेंट डिफरेंट कलर देता है। तो उसी के बेस पे हम लोग इसमें क्या क्या प्रेजेंट है वो पता लगाते हैं। और आगे है T L C, thin layer chromatography. ये भी एक Chromatography का टॉपिक है, ज़्यादा पढ़ना है नहीं। अब बढ़ते हैं next type of instrument techniques की तरफ, जो है कि है हमारा non instrumental techniques. Non instrumental में पहला आता है इनविट्रो ऐसे, काफ़ी सारे ऐसे परफॉर्म होते हैं, माइक्रोबायोलॉजिकल ऐसे जो जो भी ऐसे माइक्रोबायोलॉजी में यूज़ होते हैं। फिर है डिफरेंट केमिकल मेथड, बहुत तरीके के, मतलब आपको यहाँ पे नॉन इंस्ट्रूमेंटल पढ़ना ही नहीं है, सिर्फ और सिर्फ आपको इंस्ट्रूमेंटल पढ़ना है, ठीक है। तो अगर आपको इसके डिटेल नोट चाहिए हो तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहाँ पे मैंने दिए हैं। ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाती है, यूनिट वन में आपको पढ़ना है नहीं, इसीलिए मैंने यहाँ पे आपको एक्सप्लेन नहीं किया है। तो डिस्क्रिप्शन से आप लोग वो नोट्स डाउनलोड कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं किसी और एक अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।